खुदाई में मिला 800 साल पुराना घड़ा अंदर से जो निकला। उसे देख हुए हैरान दुनिया के कई आक्योलोजिस्ट्स को खुदाई के दौरान नई चीजें मिलती आ हैं। ये चीजें सब्यों पहले किसी ना किसी वजह से जमीन से काफी नीचे छुपा दी गई थी या तब गई थी। यूएस के विसकॉंसिन में आक्योलोजिस्ट्स को खुदाई के दौरान मिले एक घड़े से भी ऐसा ही कुछ निकला। लेकिन ये चीज कीमती नहीं, बेश कीमती थी। 2008 में विसकॉंसिन में आक्योलोजिस्ट्स को खुदाई के दौरान एक मिटी का घड़ा मिला था। आखिर क्या था 800 साल पुराने घड़े के अंदर। सभी उस घड़े को देखकर रच्रज में पढ़ गए। गड़े से बनाई ये घड़ा 800 साल पुराना था। जब उन्होंने घड़े को खोल कर देखा, तो उसके अंदर से जो निगला उसने सब को हैरान कर दिया। गर असल, घड़े के अंदर कुछ बीज रखे हुए थे। जब आकियोलोजिस्ट्स ने उन बीज को बोया, तो हाली में उससे जो पौधे निकले। वो विलुप्त हो चुके स्क्वाश की प्रजाती के निकले। आकियोलोजिस्ट्स के साथ साइंटिस्ट्स भी हैरान है कि कैसे एक खड़े के अंदर 800 साल बंद रहे बीजों ने गायर भूच के फाल को फिर से जिंदा कर दिया। आकियोलोजिस्ट्स ने इन बीजों को जमीन में बौने का फैसला किया। इन में से कुछ बीज सूख चुके थे। लेकिन कुछ बीज आट 100 साल बाद भी जिंदा थे। इन बीजों से स्क्वाश एक तरह का कद्दू के पौधे निकले। ये स्क्वाश आम पौधों से बड़े थे और इन में लगने वाले फैल का साइज भी नॉमल स्क्वाश से बड़ा था। बाद में पता चला कि स्क्वाश की ये प्रजाती सालों पहले विलुप्त हो चुकी थी लेकिन इस खड़े से मिले बीज की वजह से एक बार फिर से लोग इस फाल को खा सकते हैं।